नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। धर्मशाला में इंग्लैंड को हराने के बाद टीम इंडिया ने आईसीसी के तीनों फॉर्मेट में नंबर वन की पोजीशन वापस हासिल कर ली है। सिर्फ 16 महीने में तैयार हुआ ग्वालियर का नया टर्मिनल। ग्वालियर जबलपुर में नए एयर टर्मिनल की शुरुआत, मोदी बोले इतिहास रचा। बंगाल में कांग्रेस को एक भी सीट नहीं, ममता ने सभी बयालीस प्रत्याशी उतारे। नेपाल में 15 महीने में तीसरी बार विश्वास मत हासिल करेंगे प्रधानमंत्री प्रचंड। एमएसपी समेत अन्य मांगों को लेकर किसानों का आंदोलन। पंजाब, हरियाणा समेत पांच राज्यों में किसानों ने रेल रोकी, दावा नौ ट्रेन रद्द, उनपचास प्रभावित हुई। 25 साल बीते, अब बदलाव नहीं हुआ तो खतरे में पड़ जाएगा संयुक्त राष्ट्र संघ, भारत ने कहा। तमिलनाडु में 2000 करोड़ के मामले में एनसीबी ने की थी कार्रवाई। ड्रग तस्करी रैकेट में द्रमुक के पूर्व नेता की गिरफ्तारी के बाद ईडी ने भी दर्ज किया केस। यूक्रेन युद्ध पर सीएनएन के पत्रकार की किताब में दावा, पीएम मोदी के दखल से पुतिन ने बदला था एटमी हमले का प्लान। मालदीव का सबसे बड़ा आर्थिक साझेदार बनने में जुटा चीन। भाजपा टीडीपी गठबंधन के अगले ही दिन जगन का शक्ति प्रदर्शन। दिल्ली में 40 फीट के बोरवेल में गिरने से युवक की मौत। गो फर्स्ट एयरलाइंस को अवमानना का नोटिस। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।